नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। आज इस कार्यक्रम में मेरे साथ सफर कीजिए एक नई ट्रेन पर। इसे तमाम दूसरी ट्रेनों की तरह ही हरी झंडी दी हमारे आपके प्यारे प्रधानमंत्री Narendra modi ji ने। अच्छे दिनों वाली ट्रेन, लगता है आप भूल गए हैं, यह ट्रेन तो देश में 2014 से ही दौड़ रही है और इसके तमाम डब्बों से अच्छे दिन और विकास गिरे पड़े जा रहे हैं, इतना लद गया है। सबसे अच्छी बात यह कि आज इस ट्रेन के बारे में चर्चा करना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे अच्छा दिन तो कोई और हो ही नहीं सकता। अब देखिए ना, खुद Narendra modi ji इस ट्रेन के फायदे गिनाने के लिए सड़कों पर उतरे हुए हैं। आज देश की राजधानी दिल्ली में जिस तरह का मेगा शो प्रधानमंत्री Narendra modi ने किया, उससे बहुत साफ है कि इस ट्रेन का असर हो या फिर यह भी बहुत कुछ संभव है कि जिस तरह से कांग्रेस नेता राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, जो अब पहुंचने वाली है कश्मीर, उसका असर modi ji पे पड़ा हो। क्योंकि हमने देखा कि उनके प्रिय गृह मंत्री अमित शाह तो काफी परेशान हैं और फिर उन्होंने सोचा हो कि इसका मुकाबला सड़कों पर उतर ही कर कर सकते हैं। और सच भी है, आप भी सोच रहे होंगे, तमाम लोग परेशान तो हो ही गए हैं। रोज रोज राहुल गांधी की टी शर्ट में जो फोटो आ रही है, इतना तगड़ा मीडिया कंट्रोल है, इतना तगड़ा, लेकिन इसके बावजूद भारत जोड़ो यात्रा, राहुल गांधी, उनकी टी शर्ट सब खबरों में आ ही जा रही है। और इससे पूरा का पूरा जो विकास का यात्रा है, विकास का जो क्रम है, जो अच्छे दिनों की ट्रेन है, उससे ध्यान हट जा रहा है। और शायद यही वजह है कि modi ji जिस तरह से कोविड जी को याद कर रहे थे, जी हाँ, आपको शायद याद होगा जब भारत जोड़ो यात्रा देश की राजधानी दिल्ली में पहुंचने वाली थी, तब कोविड जी की याद प्रधानमंत्री Narendra modi, हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्री, सबको याद आई थी और सबको लग गया था कि यह जो पॉलिटिकल कोविड जी हैं, यह भारत जोड़ो यात्रा को रोकने के लिए आए हैं। लेकिन इसके बाद तो कोविड जी ऐसे मगन गुम हुए जैसे गधे के सिर से सींग। क्यों, ठीक है ना modi ji और आपके प्रिय स्वास्थ्य मंत्री जी?
तो दोस्तों, अब कमर कस लीजिए, क्योंकि अब हम इस ट्रेन में घुस चुके हैं, बैठ चुके हैं यह अच्छे दिनों की ट्रेन में। और ध्यान से देखिए, आंकड़ों को रट लीजिए, यह अच्छे दिन की ट्रेन से लटकते विकास को लपकते आंकड़े हैं। पहला आंकड़ा, भारत के सबसे धनी 21 भारतीय अरबपतियों के पास, जी हां, 21 भारतीय अरबपतियों के पास देश के 70 करोड़ भारतीयों से अधिक संपत्ति है। दूसरा आंकड़ा, केवल पांच फीसदी भारतीयों के पास, जी हां, सिर्फ पांच फीसदी भारतीयों के पास देश की संपत्ति का 60 फीसदी हिस्सा है, जबकि नीचे के 50 फीसदी के पास देश की संपत्ति का महज तीन फीसदी हिस्सा है। भारत के सबसे धनी व्यक्ति, जी हां, भारत के सबसे धनी व्यक्ति की संपत्ति 2022 में कितनी बढ़ी? ध्यान से, 46 फीसदी बढ़ी है। वर्ष 2021 में देश के शीर्ष एक फीसदी लोगों के पास कुल संपत्ति, जो देश की कुल संपत्ति है, उसका चालीस दशमलव पांच फीसदी इन एक फीसदी लोगों के पास था, जबकि 50 फीसदी आबादी यानी तकरीबन 70 करोड़ लोगों के पास महज तीन फीसदी। आंखें आपकी भी फैलती ही जा रही होंगी, लेकिन पलक मत झपकाइएगा। विकास की यह गाथा बहुत ही जबरदस्त है, इसमें जबरदस्त मसाला है। और कहीं भक्तगण यह ना समझने लगे कि हम कांग्रेस नेता राहुल गांधी की उस चिट्ठी का हवाला कर रहे हैं, उस चिट्ठी का हवाला दे रहे हैं जो उन्होंने देश के नागरिकों के नाम लिखी, क्योंकि इस पत्र में भी उन्होंने लिखा कि देश, हमारा प्यारा भारत, भयानक आर्थिक संकट की ओर बढ़ रहा है, आर्थिक संकट खदबदा रहा है, नौजवानों में बेरोजगारी, भीषण महंगाई, किसानों में बेचैनी और वहीं देश की संपदा और संपत्ति पर कॉरपोरेट का पूरा कब्जा हो गया है, उसने पूरा कब्जा जमा लिया है। यह सब कुछ राहुल गांधी ने देश के नागरिकों के नाम जो पत्र लिखा उसमें है। यहां हम आपको बता दें कि तमाम तथ्य जो हम आपके सामने रख रहे हैं, यह कोई कल्पना नहीं है, कल्पना का हिस्सा नहीं है।
यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है ऑक्सफैम, उसकी जो नई रिपोर्ट आई है survival of the richest the India story. जी हाँ, ध्यान से सुनिए, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट नहीं, सर्वाइवल ऑफ द रिचेस्ट, उसका हिस्सा है, वहां से ये आंकड़े लिए गए हैं। यह रिपोर्ट इस समय पेश की गई दावोस में जो अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन चल रहा है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, वहां पर इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। और इस रिपोर्ट ने एक बार फिर बताया है कि किस तरह से बड़े पैमाने पर मोदी सरकार की जो नीतियां हैं, जो अच्छे दिन की ट्रेन है, वह किनके लिए अच्छे दिन ला रही है। आइए दोबारा सवार हो जाते हैं ट्रेन पर। आपको याद होगा आपदा में अवसर का नारा हमारे प्रिय, आपके प्रिय, हम सबके प्रिय प्रधानमंत्री जी ने दिया था। यह दिया था कोरोना के समय। उन्होंने कहा था आपदा में अवसर है और इसकी तलाश हमें करनी चाहिए। इसे सौ फीसदी लागू किया देश के अरबपतियों ने। कम से कम यह आंकड़े तो बता ही रहे हैं कि कोरोना जब से शुरू हुआ तब से लेकर नवंबर 2022 तक, यानी अभी जो नवंबर बीता है, इस बीच अरबपतियों की संपत्ति में 121 फीसदी की वृद्धि हुई है। जी हां, 121 फीसदी बढ़ी है देश के अरबपतियों की संपत्ति, जिस समय भीषण संकट था देश में। हम आप नहीं भूले हैं कि किस तरह से लाखों भारतीय नागरिक तड़प तड़प के मर रहे थे, खाने के लाले पड़े हुए थे। ठीक उसी समय 121 फीसदी आय बढ़ती है इन अरबपतियों की। थोड़ा सा इन आंकड़ों को और ठोक बजा लीजिए तो मजा आता है हिसाब में। देखने पे पता चलता है कि जो रियल टर्म में रोजाना, जी हाँ डेली, इन अरबपतियों ने कमाए 3608 करोड़ रुपए, यानी हर मिनट में 2.5 करोड़ रुपए। और आपके दिल से वाकई ही निकल रहा होगा, modi ji हैं तो मुमकिन है, है ना। भारत पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा गरीबों, भूखे पेट सोने वालों का देश बन गया है। भूखे पेट सोने वालों की संख्या 19 करोड़ से बढ़कर 35 करोड़ हो गई है। सही है ना? ये हुआ असली विकास।
सबको फील गुड महसूस हो रहा होगा। अच्छे दिनों की ट्रेन की खासियत यही है कि तमाम लोग फील गुड यानी अच्छा अच्छा महसूस करते हैं और ये आंकड़े बता रहे हैं कि वाकई कितने अच्छे दिन भारत में आ चुके हैं। देखिए ना, सत्तर फीसदी भारतीयों के पास, सत्तर फीसदी सत्तर फीसदी भारतीयों के पास स्वस्थ और पौष्टिक आहार खाने की क्षमता नहीं रह गई। और हर साल तकरीबन सत्रह लाख लोग खाने की कमी, कुपोषण, भुखमरी की वजह से जो बीमारियाँ होती हैं, उसकी वजह से दम तोड़ देते हैं। विश्व स्वास्थ्य केंद्र ने मार्च 2022 में जो रिपोर्ट जारी की, उससे पता चलता है कि 17 फीसदी से अधिक घरों में जो स्वास्थ्य सेवाएँ का जो बोझ होता है, यानी बीमारी, हारी, इसके इलाज की वजह से उनके हाल भीषण रूप से खस्ता हो चुके हैं, क्योंकि सारा का सारा स्वास्थ्य सिस्टम, सारा का सारा हेल्थ केयर सिस्टम प्राइवेट कंपनियों के हाथ है। और ये महज इत्तेफाक नहीं है कि इसी दौरान, कोरोना के दौरान भारत में जो फार्मास्यूटिकल कंपनियाँ हैं, उनसे जुड़े हुए जो बिजनेसमैन हैं, जो कॉरपोरेट हैं, उनकी आय में, उनके मुनाफे में गजब का इजाफा हुआ है। आइए दोबारा से एक बार टटोलते हैं कि 2020 से लेकर 2022 के बीच भारत ने कितनी जबरदस्त वृद्धि की। ये गरीब लोग क्या हैं? ये तो हमेशा रहते ही हैं, लेकिन देखिए ना, modi ji ने अरबपतियों की संख्या 102 से बढ़ाकर एक कर दी है और भारत के 100 सबसे बड़े अमीरों की कुल संपत्ति 54.13 लाख करोड़ रुपए हो गई है। और इसमें से अगर टॉप 10 को निकाल लीजिए तो उनके पास 27.52 लाख करोड़ है। और 2021 से अगर इसकी तुलना कीजिए तो आप पाएँगे कि तकरीबन 32.8 फीसदी उनकी ये जो संपत्ति है इसमें वृद्धि हुई है। हम सारी बातें कर रहे हैं, देश के अमीरों की बातें कर रहे हैं, देश के कॉरपोरेट की बात कर रहे हैं, अरबपतियों की बात कर रहे हैं, और श्रद्धेय अडानी जी का जिक्र ना हो ऐसा कैसे हो सकता है। अडानी जी तो अब मीडिया की दुनिया में भी जबरदस्त बैटिंग कर रहे हैं। हम जिस समय बात कर रहे हैं, हम सब जानते हैं कि हवाई अड्डा हो या बंदरगाह या क्या क्या और कुछ भी, सब कुछ उनके ठप्पे के नीचे है। महज कोरोना के समय उनकी जो संपत्ति है इसमें आठ गुना इजाफा हुआ, मतलब सिर्फ आठ से मल्टीप्लाई हो गई।
और अक्टूबर 2022 में दस दशमलव नौ छह लाख करोड़ रुपए उनकी संपत्ति हुई। यह सब तो अरबपतियों की बात है। कई बार हो सकता है आपको जैसे मुझे पढ़ते हुए लग रहा था, वैसे ही आपको भी लग रहा होगा कि भारत में सिर्फ क्या अरबपति ही रहते हैं, या ये सारी रिपोर्ट सिर्फ अरबपतियों के बारे में है। जो अरबपति नहीं वो क्या इस रिपोर्ट में शामिल नहीं? चिंता मत कीजिए, इसके बारे में भी जिक्र है। पता चलता है कि 84 फीसदी घर जो हैं, हाउस होल्ड जो हैं, उनकी आमदनी घटी है और वहीं कॉरपोरेट में 70 फीसदी जो कॉरपोरेट हैं उनका मुनाफा बढ़ा है। और तो और 10 भारतीयों का अगर हिसाब लीजिएगा, उन 10 में से हर 6 लोग जो हैं वे रोजाना 265 से भी कम में गुजारा करने पर मजबूर हो रहे हैं। यह हमारे देश का विकास और अच्छा दिन है और इस अच्छे दिन को लाने में सरकार ने क्या कुछ किया, इसका भी जिक्र तो करना जरूरी है ना। आइए देखिए कि उसके लिए किस तरह से modi ji ने कॉरपोरेट और अरबपतियों के पक्ष में फैसले किए। इस पर ध्यान देना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि बस अभी बजट सत्र भी शुरू होने वाला है। 2020 और 21 में मोदी सरकार ने अपने राजस्व में से कॉरपोरेट को कर रियायत और प्रोत्साहन के तौर पर बस एक लाख तीन हजार पचासी करोड़ रुपए छोड़ दिया। जिनका हिसाब अच्छा होगा वे इस स्क्रीन पर इन आंकड़ों को देखने के बाद उसमें जीरो ऐड करके सबके साथ रखेंगे, साझा करेंगे, मनन करेंगे। दोस्तों, ये अच्छे दिन कैसे आए, इसकी कहानी बहुत बड़ी है और एक ही एपिसोड में आपके साथ वह साझा नहीं की जा सकती। बस एक जिक्र और जो बहुत ज़रूरी है, पिछले 8 सालों में, जी हाँ 2014 से लेकर अभी तक मोदी सरकार ने बहुत ही कानूनी ढंग से जो कॉरपोरेट हैं उनके पक्ष में 12 लाख करोड़ रुपए गायब कर दिए, यानी साइन ऑफ कर दिए। ये हम बात कर रहे हैं एनपीए की। एनपीए में किस तरह से बैंकों ने इन कॉरपोरेट के पक्ष में यह 12 लाख करोड़ रुपए वेव ऑफ किए, इसकी कहानी अपने आप में बहुत दिलचस्प है, क्योंकि उससे यह साफ होता है कि ये तमाम जो विकास दर है इन तमाम लोगों की संपत्ति में, इन तमाम लोगों के मुनाफे में दरअसल उसका बोझ हम आप भारतीय नागरिक उठा रहे हैं, क्योंकि ये तमाम उद्योगपति क्या कहा आपने? अडानी जी नहीं, बाकी तमाम लोग। अडानी जी के पास तो सबसे ज्यादा लोन है ही, लेकिन तमाम लोगों के पास जो लोन होता है, जो बैंक लोन देते हैं और उसके बाद उन्हें एनपीए बना दिया जाता है और 12 लाख करोड़ रुपए जिस तरह से लीगली, ये कोई गैरकानूनी ढंग से नहीं, इसके लिए सारे रास्ते modi ji ने टेढ़े आड़े करके निकाले, फायदा कॉरपोरेट को हुआ। इस तरह से हमें पता चलता है कि ये जो फायदा कॉरपोरेट को हो रहा है, ये जो अरबपतियों की संख्या बढ़ रही है, इसकी कहानी कहाँ से आ रही है, इसका बोझ किन पर पड़ रहा है। अच्छे दिनों की यह ट्रेन किस तरह से और अच्छी हो सकती है, या ये जो कोट अनकोट अच्छे दिन हैं, इससे बाहर निकलकर भी modi ji और उनकी सरकार कुछ कर सकती है, इस बारे में भी ऑक्सफैम की यह रिपोर्ट कुछ कहती है, कुछ सुझाव देती है, जिसमें से महज दो सुझाव मैं अपनी तरफ से साझा कर रही हूं और यह मान के चल रही हूं कि modi ji हों, वित्त मंत्री हों या उनकी पूरी टीम, इनमें से अगर कुछ भी वह लागू करती है तो शायद उनके अरबपति दोस्त इतने परेशान नहीं होंगे। अगर भारत के अरबपतियों की संपत्ति पर बस तीन फीसदी संपत्ति कर लगा दिया जाए तो देश की सबसे बड़ी जो स्वास्थ्य योजना है, नेशनल हेल्थ स्कीम, उसका पांच साल का खर्चा निकल जाएगा। बस इतना ही नहीं, सच्चे अच्छे दिन तब भी आ सकते हैं अगर देश के इन्हीं अरबपतियों पर दो फीसदी कर लगा दिया जाए। जी हाँ, बस दो फीसदी, और तीन साल के लिए जो कुपोषित आबादी है, जो भूखी आबादी है, उसे पोषण दिया जा सकता है। और यह सब कुछ संभव है अगर modi ji चाहें और उनकी सरकार चाहे। तो वाकई जो अच्छे दिन की गाड़ी है वह किस दिशा में जाएगी, हम और आप सोच सकते हैं। दोस्तों, यह विकास की गाड़ी, यह अच्छे दिन की गाड़ी लगातार आगे बढ़ी ही जा रही है और देखिए बढ़कर तेजी से दौड़ते हुए यह कितनी बड़ी दरारें पेश कर रही है। Uttarakhand के Joshimath हो, कर्णप्रयाग हो या इस तरह के अनगिनत इलाके जहां यह खौफनाक विकास और खौफनाक अच्छे दिन पहुंचा और उसने लोगों का जीना मुहाल कर दिया। जिस तरह के संकट में Joshimath फंसा है, जिस तरह के संकट में कर्णप्रयाग सहित पूरा इलाका फंसा है, वह बता रहा है कि कॉरपोरेट के पक्ष में यह विकास किधर जाता है। और शायद यही वजह है कि इस सच्चाई को छुपाने के लिए मोदी सरकार ने पूरी ताकत लगा दी है। अब देखिए ना, यह तक कहना पड़ा कि कोई भी वैज्ञानिक पत्रकारों से, मीडिया से बात ना करे। इसरो अपनी रिपोर्ट हटा ले जिससे पता चल रहा है कि Joshimath धस रहा है, बैठ रहा है। और तो और इसी तरह से मीडिया जो पहले से उनकी पूरी मुट्ठी में है, उसे लगातार डाइवर्ट करने के लिए एक के बाद एक खबरें आ रही हैं। चाहे Joshimath पर इस तरह का जो वीटो लगाया है कवरेज पर मामला वह हो, या फिर सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति को लेकर जिस तरह से बौखलाई हुई है मोदी सरकार, उससे मामला बहुत साफ है कि कॉरपोरेट का विकास करने वाला यह पूरा का पूरा मॉडल दरअसल हमें, आपको, भारतीय लोकतंत्र को Joshimath के इसी दरार में बैठा देगा और हम सब इसी तरह से धंसने के लिए तैयार हो जाएंगे। शुक्रिया।